हम बात कर रहे हैं infibeam की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो स्टॉक में जो है हमको एक परसेंट के ऊपर के अपसाइड के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। बड़ी गिरावट के बाद स्टॉक ने बाउंस बैक किया है। हमने डिस्कस भी किया था थर्टी के लेवल ब्रेकआउट हो सकता है और इसका ये जो हाई है थर्टी टू का लेवल, जहाँ से रिजेक्शन लिया था थर्टी टू, थर्टी थ्री का लेवल, यहाँ तक के टारगेट को डिस्कस कर चुके थे। और हम देख सकते हैं स्टॉक ने उसी के आसपास से हमको रिजेक्शन फेस करते नज़र आ रहा है। लेकिन स्टॉक का ट्रेंड जो है वो बदल चुका है दोस्तों। स्टॉक पॉजिटिव ट्रेंड में है। अपने हम देख सकते हैं लगातार हमको यहाँ से हायर हाई पैटर्न दिखाता नज़र आ रहा है। गिरावट के बाद स्टॉक बाउंस बैक होके इस हाई को ब्रेकआउट करने के चांस बनते नज़र आ रहे हैं। यहाँ से infibeam हमको और तेज़ी दिखा सकता है। infibeam में हमको यहाँ से और आगे के टारगेट देखने के लिए मिल सकते हैं। अब इसमें सपोर्ट लेवल क्या रहेगा और आने वाले दिनों में टारगेट्स क्या, क्या निकल के आ सकते हैं, इसको हम एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। देख सकते हैं चार्ट पैटर्न पर इससे पहले स्टॉक जहां रिजेक्शन फेस कर रहा था 31 का लेवल इमीडिएट सपोर्ट है। ब्रेकडाउन कर जाता है तो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल रहेगा 30 का लेवल, इसका मेजर सपोर्ट है। 30 का लेवल इसका तगड़ा और इम्पोर्टेंट सपोर्ट है, 30 का लेवल। अब स्टॉक हो रहा है बाउंस बैक, तो रेजिस्टेंस फेस कर रहा है 33 के लेवल पर, जहां से इससे पहले स्टॉक ने रिजेक्शन फेस किया था। 33 बनेगा अपना इमीडिएट टारगेट और इसका रेजिस्टेंस एरिया। तो 33 के लेवल का अब ब्रेकआउट का इंतज़ार रहेगा, क्योंकि स्टॉक में 33 के लेवल के बाद बड़ी बाइंग आने के चांस बने हुए हैं। 33 का लेवल ब्रेकआउट अगर स्टॉक दे जाता है तो फिर उसके बाद बड़े बायर्स यहाँ इंटर होते नज़र आ सकते हैं। बड़ा जंप, बड़ा जंप हमको infibeam में देखने के लिए मिल सकता है। 33 के ब्रेकआउट के बाद नेक्स्ट टारगेट बनेगा 35 का लेवल, ब्रेकआउट कर जाता है तो 37, 60 और फिर 40 तक का जंप हमको infibeam में देखने के लिए मिल सकता है। शॉर्ट टर्म में ही infibeam हमको 40 तक के टारगेट दिखा सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।